हेलो डियर लर्नर्स, हम लेकर आए हैं एडवांस लर्नर्स ऑफ English के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और essential program LEARN TO TEACH। जैसा कि हमने नोटिस किया है टीचर्स के साथ में जिस तरीके से इंटरेक्शन होता है तो समझ में आता है कि कई बार टीचर्स को इसमें समस्या होती है कि उनके पास एक आइडिया है कि वो ये पढ़ाना चाहते हैं अपने स्टूडेंट्स को, चाहे वो ऑनलाइन मोड में पढ़ाते हैं, ऑफलाइन मोड में पढ़ाते हैं, लेकिन अब उसको हम कैसे सिस्टमेटिकली एक लेक्चर में कन्वर्ट करें, कैसे ऑन पेपर उसकी प्लानिंग हो, कैसे हम उसको प्रेजेंट कर पाएँ अपने स्टूडेंट्स के सामने, चाहे वो स्टूडेंट्स ऑनलाइन हम पढ़ाते हैं, ऑफलाइन पढ़ाते हैं, किसी भी तरीके से। तो ये जो प्रोग्राम है LEARN TO TEACH, इसका कोर कॉन्सेप्ट यही है, प्लानिंग, कि हम अपने लेक्चर्स को जो हमें पढ़ाना है हम उसको कैसे खुद प्लान करें। अक्सर हमने देखा है कि टीचर्स क्या करते हैं कि कोई पर्टिकुलर बुक को रेफरेंस के लिए फॉलो करते हैं और उस बुक में जो दिया गया कंटेंट होता है उसी को पढ़ाते रहते हैं, सीक्वेंस बदल के, कोई उसमें बाद, बाद में लिखी कि हमने पहले पढ़ा दी, टेंस चेंज कर दिया, नाउन प्रोनाउन चेंज कर दिया, इस तरीके से पढ़ाते हैं। अगर हमारे पास कोई एक कॉन्सेप्ट है, हमारे पास एक कोई आइडिया है, तो उस पर हम अपना खुद का कंटेंट कैसे जनरेट कर पाएं, हम कैसे प्लान करें उसकी कि यूनिक, जब हम पढ़ाएं वो कॉन्सेप्ट किसी को तो वो यूनिक लगे कि हाँ भाई कॉन्सेप्ट तो वही है, लैंग्वेज कॉन्सेप्ट तो वही रहेंगे, लेकिन आप उसको इस तरीके से प्रेजेंट करो कि वो प्रेजेंटेशन यूनिक हो, उसमें आपकी पहचान हो, कि आपका स्टाइल उसमें नजर आए, कॉपी ना नजर आए, ऐसा ना लगे कि आपने किसी टीचर का या किसी बुक का एज इट इज कंटेंट आपने कॉपी कर दिया। तो प्लानिंग, प्लानिंग के बाद में प्रिपरेशन, कैसे तैयारी करें, लेक्चर कैसे प्लान करें ऑन पेपर, फिर उसको कैसे हम प्रेजेंट करें। तो प्लानिंग, प्रिपरेशन और प्रेजेंटेशन, ये तीन कोर कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपके इस पर्टिकुलर कोर्स में हम कवर करेंगे और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप एक aspiring teacher of English हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपके पास आइडियाज़ बहुत होते हैं लेकिन उन आइडियाज़ को और ब्रशअप करने की ज़रूरत है, उनको और बेहतर करने की ज़रूरत है, तो ये प्रोग्राम आपके लिए। प्रोग्राम है LEARN TO TEACH। इस प्रोग्राम को हमने स्पेशली डिज़ाइन किया है aspiring teachers of English को हेल्प करने में कि वो एफर्टलेसली पढ़ा पाएं, कि वो जो पढ़ाना चाहते हैं उसको लेकर किन रिसोर्सेज का यूज़ करें, किन रेफरेंस मटेरियल्स का यूज़ करें पढ़ाते समय, और किस तरीके से अपनी टीचिंग को एफर्टलेस बना पाएं कि उनका जो स्टूडेंट है, जो भी उनसे ऑनलाइन या ऑफलाइन पढ़ता है, उसका लर्निंग एक्सपीरियंस अच्छा हो।
लर्निंग और टीचिंग की जो प्रोसेस है वो इफेक्टिव हो, एफर्ट्स डोंट गो वेस्ट, हमारे एफर्ट्स में बर्बाद ना जाए, वो इफेक्टिव हो। तो जो भी हमारे साथ लर्निंग में इन्वॉल्व है उसका एक्सपीरियंस अच्छा। तो कैसे हम अपनी टीचिंग को एफर्टलेस बना सकते हैं, ये हमारा पर्पस है। जो हम चाहते हैं कि जब ये कोर्स कंप्लीट होगा तो जो भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में एनरोल्ड कैंडिडेट्स होंगे उनको ऐसा एक्सपीरियंस होना चाहिए कि अब हम पहले के मुकाबले अपने पुराने ही कॉन्सेप्ट्स को भले ही बेहतर पढ़ा पाते हैं, हम कॉन्सेप्ट्स को और आइडियाज़ को जनरेट कर पाते हैं, हमारी टीचिंग में हमारी ओरिजिनलिटी, हमारा अपना खुद का स्टाइल जो है अब वो दिखाई पड़ेगा। तो ये ध्यान में रख के प्रोग्राम बनाया गया। प्रोग्राम के बेसिक्स की डिटेल्स मैं आपको दे देता हूं। इसमें किस तरीके से क्लासेस चलेंगी, किस तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा, किस तरीके से हम आपकी हेल्प करेंगे, ये मैं आपको बता देता हूं। इसमें हम आपको लैंग्वेज के कुछ टॉपिक्स देंगे, English language के कुछ टॉपिक्स होंगे जिन पर आपको लेक्चर्स प्लान करने होंगे ऑन पेपर, और फिर उन लेक्चर्स को जो आपने प्लान किया है उन पे आपको प्रेजेंटेशन, टीचिंग प्रेजेंटेशन देनी होगी। आप उस पर टीचिंग प्रेजेंटेशन देंगे स्टूडेंट्स के सामने, एक तरीके से मॉक होगा वो। टॉपिक्स जो है वो हम आपको देंगे कि इन इन टॉपिक्स पे आप लेक्चर्स प्लान कीजिए। अभी बहुत से क्या है हमारे कैंडिडेट्स को टॉपिक्स ही नहीं पता होते हैं कि किस तरीके से हम खुद के अपने टॉपिक्स बना सकते हैं। मोस्टली क्या होता है कि ज़्यादातर जो टीचर्स होते हैं, ऐसा देखा गया है, ऐसा मेरा ऑब्जर्वेशन है कि वो जो मार्केट की रेफरेंस बुक्स हैं उन्हीं के टॉपिक्स को पढ़ाते बताते अपने तरीके से रहते हैं। कुल मिला के जितना बुक में होता है उतना ही वो शुरू करते हैं, जहाँ पर बुक में ख़त्म होता है उतने पे वो ख़त्म कर देते हैं। तो हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो, आप टॉपिक्स के अंदर सब टॉपिक्स बना सकते हैं खुद के। एक छोटे से कॉन्सेप्ट को, एक छोटे से क्वेश्चन को आप एक टॉपिक में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो आप सीखोगे। तो हम इस तरीके से आपको लैंग्वेज के टॉपिक्स देंगे, आपको उन टॉपिक्स पे लेक्चर्स प्लान करने हैं रिटर्न में, असाइनमेंट प्लान करना है और उस पे एक टीचिंग प्रेजेंटेशन देना है। हम आपकी हेल्प करेंगे लेक्चर्स प्रिपेयर करने में, टॉपिक्स भी हम आपको देंगे, उस पर आप काम करेंगे। फिर आप जब उस पर काम करेंगे, आप जो उस पर अपने लेक्चर्स प्लान करेंगे, उसमें जो करेक्शंस होंगे, जो कोर्स करेक्शंस होंगे, उसमें हम आपको असिस्ट करेंगे कि आप इस लेक्चर को इस तरीके से प्लान कीजिए, ये एग्जाम्पल्स इसमें लाइए, इस पॉइंट को समझाने के लिए आप ये इंटरप्रिटेशन दीजिए, या ये कोई फेमस कोट है, ये या कोई पर्टिकुलर ये एक लिटरेरी अल्यूजन है, आप इसको इंक्लूड करके बात को समझाइए। तो इस तरीके से उस टॉपिक को कैसे आप बेहतर प्लान कर सकते हैं, इसमें हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। टॉपिक भी हम आपको देंगे, आप उस पर अपने आप काम करेंगे, फिर उसमें जो करेक्शंस होंगे, जो इम्प्रूवमेंट्स होंगे, जो उसमें भी हम आपकी हेल्प करेंगे।
उसके बाद में हम आपको उस टॉपिक पे बेसिक्स पर एक लाइव लेक्चर भी देंगे। जब आप अपना सबमिट कर देंगे, आपका सबमिशन हो जाएगा रिटर्न टास्क का, तो रिटर्न टास्क के सबमिशन के बाद में उस टॉपिक पर हम आपको लाइव लेक्चर देंगे। एक लाइव लेक्चर मैं खुद ही रहूँगा उसमें, मैं आपको लाइव लेक्चर एक दूँगा उस बेसिक्स पर, जिससे कि वो बेसिक्स ध्यान में रखकर फिर जब आप टीचिंग अपना प्रेजेंटेशन देंगे तो उसमें उन बेसिक्स को ध्यान में रखते हुए फिर आप टीचिंग करें। तो लाइव लेक्चर्स भी हर एक टॉपिक पे आपको मिलेगा, जिसमें उस टॉपिक के जो बेसिक्स हैं उनको किस सीक्वेंस में रखना है, उनको समझाने के लिए कौन सा आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, किस लिटरेरी अल्यूजन का आप यूज़ कर सकते हैं, कौन से टेक्निकल टर्म्स आप वहाँ पे यूज़ करके बात को अच्छे तरीके से समझा सकते हैं, वो आपको उसमें लाइव लेक्चर्स में सिखाया जाएगा। और इफेक्टिव प्रेजेंटेशन हो, आपकी जो टीचिंग प्रेजेंटेशन हो वो इफेक्टिव हो, आप पढ़ाएँ तो आपको खुद भी कॉन्फिडेंस आए। देखिए एज ए टीचर जब हम पढ़ाते हैं तो हमेशा हमें ये पता होता है कि अगर हम ईमानदार टीचर हैं, ठीक है, और मतलब होना ही चाहिए, सबको <laughs> ईमानदार होना चाहिए, तो हमें क्लास के बाद में पता होता है, when the class is over we know कि हम अपना बेस्ट दे पाए या नहीं दे पाए। हम जान जाते हैं कि जिस तरीके से हमने पढ़ाया तो इस तरीके से जो समझने वाला हमारा कैंडिडेट है, समझने वाले हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो समझने की कोशिश कर रहे थे वो समझ पाए होंगे या नहीं समझ पाए होंगे। स्टूडेंट्स नहीं जान पाए, लेकिन हम जान जाते हैं। एज ए टीचर हमें पता होता है कि हमने जो परफॉर्म किया, हमने जो टीचिंग प्रेजेंटेशन दी है वो कितनी इफेक्टिव है। तो इस तरीके से हमारी टीचिंग प्रेजेंटेशन हो कि हमें खुद पे कॉन्फिडेंस रहे कि we have given our best, हमने अपना बेस्ट दिया है, ठीक है, हमने कॉन्सेप्ट को, हमने टॉपिक को एफर्टलेसली डिलीवर किया है। जो भी स्टूडेंट थोड़ा भी फोकस्ड रहा होगा, समझने की कोशिश कर रहा होगा, उसको पूरी बात समझ में आई होगी और कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट्स कंफ्यूजन नहीं बचेंगे। तो इसमें हम आपको गाइड करेंगे कि आपका इफेक्टिव प्रेजेंटेशन हो, फिर आपको अपना प्रेजेंटेशन देना है, ठीक है। उसके बाद में भी अगर कुछ रह जाता है, टॉपिक से रिलेटेड कोई आपका कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, तो उसके लिए counselling and doubt clearing session भी मिलेंगे। मतलब दो लाइव लेक्चर्स आपको एक टॉपिक पे मिलेंगे मेरी तरफ से। एक उस टॉपिक के बेसिक्स का मैं लाइव लेक्चर आपको दूँगा जिस पे आपको प्रेजेंटेशन देनी हो, लेक्चर प्लान करना है, और एक प्रेजेंटेशन के बाद में एक हम लाइव डिस्कशन सेशन रखेंगे, गूगल मीट या जूम या ऐसा मीडियम हम यूज करेंगे जिसमें इंटरेक्शन हो पाए स्पोकन, तो उसमें काउंसलिंग और डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा। तो पहले आप लेक्चर, आपको टॉपिक दिया जाएगा, आप उस टॉपिक पे एक रिटर्न लेक्चर प्लान करेंगे पूरा कि आप उसमें कौन सी डेफिनेशंस बताएँगे, कौन कौन से टाइप्स मेंशन करेंगे, क्या सीक्वेंस रखेंगे, किन एग्जाम्पल्स को समझा, टॉपिक को समझाने के लिए किन एग्जाम्पल्स का यूज करेंगे। तो आप अपना लेक्चर प्लान करेंगे। लेक्चर प्लान करने के बाद में फिर आपको एक उस टॉपिक के बेसिक्स पे लाइव लेक्चर मैं दूँगा। फिर लाइव लेक्चर के बाद में आपको गाइड किया जाएगा कि आप अपना टीचिंग प्रेजेंटेशन खुद का दें। टीचिंग प्रेजेंटेशन के बाद में फिर लाइव काउंसलिंग और डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे। ये हमारा प्लान है। तो ऐसा करने से होगा क्या कि हम खुद कंटेंट जनरेट करना सीख पाएँगे।
हम पढ़ाएंगे तो हमें ये लगेगा कि हम ओरिजिनल पढ़ा रहे हैं, ये थॉट्स हमारे अंदर से आ रहे हैं, ये हम एक मीडियम नहीं है कि हम कहीं का कंटेंट अपने होके घुमा रहे हैं, मतलब इसकी टोपी उसके सर अगर कहें बोलचाल की भाषा में, तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कहीं से कहीं बात को घुमा दिया, आपको ये लगेगा कि आपने खुद प्लान किया, you are the creator of this content, आप इस कंटेंट के क्रिएटर हो और ये आपका ओरिजिनल आइडिया है, ये आपका ओरिजिनल स्टाइल है। उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा और आपकी टीचिंग जो है वो धीरे-धीरे और बेहतर होगी और एफर्टलेस होगी। अभी ये प्रोग्राम जो है स्टार्टिंग में हम इसको एक कॉम्पैक्ट कोर्स बना रहे हैं, दो महीने का सेशन होगा जो आपका ट्वेल्थ ऑफ अगस्त से स्टार्ट होके सेवन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। इस बीच में हमारी कोशिश होगी हम मैक्सिमम लैंग्वेज के टॉपिक्स को कवर कर लें, ये आपका होगा। अच्छा, कोई अगर ये सोच रहा हो कि टीचिंग प्रेजेंटेशन हम आके क्या हमें दिल्ली में आके टीचिंग प्रेजेंटेशन देनी होगी, ऐसा है, तो हम एक सेशन जो है इस प्रोग्राम का वो ऑफलाइन रखेंगे, एक ऑफलाइन वर्कशॉप होगी, ठीक है, एक वीकेंड पर एक प्रोग्राम में एक ही ऑफलाइन वर्कशॉप होगी। तो उसमें अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं दिल्ली आना, वीकेंड पे ही वो वर्कशॉप होगी सैटरडे और संडे को, तो आप आ सकते हैं, आप लाइव टीचिंग प्रेजेंटेशन भी दे सकते हैं, नहीं तो आप ही टीचिंग प्रेजेंटेशंस जो हैं वो रिकॉर्ड करके हमें देंगे। मतलब ये मैं आपको मोटी-मोटी बात प्रोग्राम की समझा रहा हूँ, डिटेल्ड बारीकियां जो हैं इसकी वो आपको बाद में एनरोलमेंट के बाद में आपको समझाई बताई जाएंगी। प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए आप इस WhatsApp नंबर पर हमें कांटेक्ट करेंगे, double eight double eight double eight double eight seven eight double eight seven eight. Fifth August, पाँच अगस्त तक आपको हमें कांटेक्ट करना है अगर आप इस प्रोग्राम में इंटरेस्टेड हैं और एनरोल करना चाहते हैं तो, क्योंकि ट्वेल्थ ऑफ अगस्त से हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा और उससे पहले हमें एक मीटिंग रखनी है, लाइव मीटिंग, जूम या गूगल मीट पर जैसे भी देखेंगे वो रखेंगे। तो by fifth of the August आपको, by the fifth of August आपको अपना, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको इस WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट करना है। दुरानी सर के पास ये नंबर रहता है, आप दुरानी सर को कांटेक्ट करेंगे। प्रोग्राम की डिटेल्स क्या है, फर्दर फॉर्मेलिटीज़ क्या है, ठीक है, एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स क्या है, किस तरीके से आपको क्लासेस मिलेंगी, ये सारी चीज़ें फिर आपको सर समझाएंगे। लिमिटेड एनरोलमेंट्स हैं, आपने देखा होगा ये अक्सर लोग ऑफलाइन में तो यूज़ करते हैं, ऑनलाइन में भी ऐसा यूज़ कर लेते हैं लिमिटेड सीट्स, बट ये हमारा कोई ब्लफ नहीं है लिमिटेड सीट्स। एक्चुअली ये प्रोग्राम जो है वो हम एक लिमिटेड नंबर के साथ में पहले स्टार्ट करना चाहते हैं, क्योंकि ये एम्बिशियस प्रोग्राम है और मुझे पता है कि हमने इस पर काफ़ी ध्यान देके इसको प्लान करके काफ़ी टाइम देके टॉपिक्स का सिलेक्शन किया है, बहुत टाइम देके हम कैसे इसमें जो हमारे एनरोलीज होंगे, जो हमारे कैंडिडेट्स होंगे इस प्रोग्राम में एनरोल करेंगे, कैसे हम उनका बेस्ट निकला सकते हैं उनसे, तो काफ़ी बारीकियां हमने ध्यान रखी हैं। लेकिन फिर भी चूंकि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है तो हम इसको बहुत बड़े नंबर के साथ में नहीं करेंगे।
एक हमारे पास लिमिटेड नंबर है दिमाग में कि हम मैक्सिमम इतने कैंडिडेट्स को ही फर्स्ट प्रोग्राम में एनरोल करेंगे। फिर आने वाले सब्सिक्वेंट जो इसके प्रोग्राम्स होंगे इस तरीके के LEARN TO TEACH के, उसमें हम एक लार्ज नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को भी एंटरटेन कर पाएंगे। बट अभी चूंकि पहला सेशन है तो पहले सेशन में हम बहुत बड़े नंबर को एंटरटेन नहीं करेंगे, तो लिमिटेड एनरोलमेंट्स ही इस प्रोग्राम में हम रखेंगे। तो उसके लिए आपको at earliest by fifth of August, fifth of August के बाद में तो एडमिशंस नहीं होंगे, फिफ्थ ऑफ अगस्त तक आपको दुरानी सर को कांटेक्ट करना है इस दिए गए WhatsApp नंबर पर। अपना इंटरेस्ट शो करते हुए सिंपली आपको लिखना है I am interested to join LEARN TO TEACH program, बस इतना लिखना है। उसके बाद में सर आपको कांटेक्ट कर लेंगे और सारी डिटेल्स जो है वो प्रोग्राम की आपको बता दी जाएंगी, प्रोग्राम की क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं वो भी आपको बता दी जाएंगे, प्रोग्राम को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब सोचना क्या, आगे बढ़िए, बेहतर टीचर बनिए, अपनी टीचिंग को बेहतर बनाइए, एफर्टलेस बनाइए। ठीक, कंटेंट कैसे क्रिएट किया जाता है, कैसे आइडियाज़ को टॉपिक्स में, कॉन्सेप्ट्स में कन्वर्ट किया जाता है, कैसे ट्रिकी कॉन्सेप्ट्स को समझा और समझाया जाता है, इस पे काम करते हैं। तो मिलते हैं आपको लाइव मीटिंग में। Thank you.